Hello and welcome back to my another vlog. हम होम मेकर्स घर में सारा दिन या तो खाली बैठे रहते हैं या फिर बिना मतलब के कामों में मेहनत करती हैं और अपना जो जितना भी एनर्जी होता है वो सारा वेस्ट करती हैं। नहीं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत होगा। हम ये कह सकते हैं कि कुछ काम किचन में हमारी ऐसे होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा ज़ोर लगता है उन चीज़ों को करने में। तो उन चीज़ों को करने के लिए अगर हमें सटीक तरीके पता लग जाएँ तो वो काम हमारे और भी आसान हो जाते हैं। आज मैं जब खाना बना रही थी तो तवे पे कुछ इस तरीके के निशान पड़ गए और आप लोग भी जब भी पराठा या चपाती बनाते हैं तो ऐसे निशान पड़ जाते हैं। तो इसमें आपको फालतू की मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बस गैस ऑन कीजिए और अपना तवा उसके ऊपर रख दीजिए। फिर एक गिलास पानी लेके उस पर थोड़ा थोड़ा करके डाल दीजिए। जब ये पानी इस तरीके से बॉयल होने लग जाता है तो उसके अंदर आपको एक नॉर्मल सा डिटर्जेंट, यानी कि जो आप यूज़ करते हैं अपनी वॉशिंग्स में, उसको आपको लेना है और इसमें डाल देना है। बस जिस तरीके से हम लोग दूध में या किसी लिक्विड में खद्दे लगवाते हैं उसी तरीके से इसमें भी खद्दे लग जाएंगे। और जैसे जैसे खद्दे लगेंगे ना, बस आपको एक स्पून से लेके इसको धीरे धीरे चलाना है, यानी कि जो ऊपर की साइड्स हैं उन पे भी थोड़ा थोड़ा इसको फैला लेना है, क्योंकि अगर ये बीच में पड़ा रहा तो बीच वाला पोर्शन तो हमारा क्लीन हो जाएगा, लेकिन साइड वाला पोर्शन क्लीन नहीं होगा। तो आपको चम्मच से इस तरीके से उसको कर लेना है। और देखिए इसमें आपकी कोई मेहनत भी नहीं लगेगी, ना ही आपके हाथ गंदे हुए। बिना मेहनत किए आपका दो मिनट के अंदर तवा जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से वॉश हो जाएगा और जितने भी निशान पड़े होंगे वो भी साफ़ हो जाएंगे। बस उसके बाद आपको गैस ऑफ करना है और जो स्टील वाला स्क्रबर होता है वो लेना है हल्का सा, बस उसको इस तरीके से नॉर्मल वॉश आपको करना है, कोई ज़्यादा जोर नहीं लगाना है। और आप देखना आपका तवा बहुत ही अच्छे से चमक जाएगा। मैं ये आज ये तरीका खुद करके देख रही थी तो सोचा कि चलो आप लोगों को ही बता देती हूँ और आप लोगों को भी ये हेल्पफुल रहेगा। मुझे जो ये तरीका है वो बहुत ही पसंद आया। उम्मीद करती हूँ आपको भी ये जो तरीका है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। देखिए हमारा जो तवा है एकदम से चिकना हो गया है। कल बने थे घर में इडली डोसे, तो उसके साथ नारियल की चटनी तो बनती ही है, लेकिन हर बार ना मुझे नारियल तोड़ने के लिए एक मशक्क़त करनी पड़ती थी। फिर मैंने एक वीडियो देखा, उसमें इस तरीके से उन्होंने नारियल को छीलने का तरीका बताया, तो बस मैंने सोचा कि चलो आज मैं उसको फॉलो करके देखती हूँ। तो बस आपने क्या करना है, पेचकस ले लेना है, इसके जितने भी ऊपर बाल होते हैं ऐसे, उसको इस तरीके से पेचकस की हेल्प से निकाल देना है। आपको जैसे सही लगे आप वैसे निकाल सकते हैं, या आपके पास और भी कोई इसको निकालने का ईजी तरीका हो। जो हमारा मेन पर्पज़ है वो है इसकी पहले ऊपर वाली जो स्कैल्प है उसको निकाल लेना है। बस उसके बाद आपको क्या करना है, इसका जो पानी होता है सबसे पहले हमें वो निकालना है। पानी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, वो ज़रूर पीना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक नाइफ़ से लेके इस तरीके से बिल्कुल इसके बीचों बीच में ऐसे कुछ निशान लगा लेंगे और किसी सोटी की हेल्प से, यानी कि जो कुंडी सोटा होता है आपका, उससे उसी निशान पे एज इट इज़ आपको हल्का हल्का इस तरीके से मारना है। इससे क्या होगा, आपका जो नारियल है वो दोनों पार्ट्स में इक्वली डिवाइड होगा, कहीं से छोटा बड़ा नहीं कटेगा। जिसके लिए आप मतलब कि इसको आप किसी डीआईवाई में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और कई बार लोगों को क्या है, ज़रूरत होती है कि हमारे जो नारियल के ऊपर वाली स्किन है वो एज इट इज़ हमें मिले। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हाफ पार्ट को आपको इस पर गैस पे रख देना है स्लो आंच पे, और वो भी इस तरीके से आपको हिलाते रहना है। और एक पार्ट को आपको फ्रीज़र में रख देना है दो घंटे के लिए। दोनों तरीके में से आपको जो अच्छा लगे वो आप फॉलो कर सकते हैं। और मैं इस तरीके से इसको चारों तरफ से हिला रही हूँ ताकि चारों तरफ इसकी आंच लग जाए। और उसके बाद आपको किसी पकड़ की हेल्प से उसको इस तरीके से अपने काउंटर टॉप पे मारना है। तो धीरे धीरे आप देखेंगे ये अपनी स्किन छोड़ना खुद ही शुरू कर देगा। इस वाले मेथड में जो है आपको इसका ऊपर वाला स्कैल्प पूरा नहीं मिलेगा, इसमें एज यूजुअल आपको निकालना पड़ेगा। लेकिन ये है इस वाले हैक में कि आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑटोमेटिक खुद ही रिमूव होता चला जाएगा। ये दोनों ही तरीके मैंने वीडियो में देखे तो सोचा कि चलो दोनों ही तरीके आज मैं फॉलो करके देखती हूँ। दोनों में से मुझे भी जो बेस्ट लगेगा, वो जो ईजीएस्ट लगेगा उसी को मैं फॉलो करूँगी और आप भी ऐसे कर सकते हैं। फिर आंच पे हो, काला होने की वजह से ये थोड़ा सा मतलब डार्क हो जाता है। आप इसको अच्छे से साफ़ पानी में क्लीन कर सकते हैं इस तरीके से, और क्लीन करके ड्राई करने के बाद ही रखिएगा, अदरवाइज़ इसके अंदर फंगस लग जाएगा। तो इसको ड्राई करने का जो प्रोसेस है वो आपको ज़रूर से करना है। टैंकी के पानी में वॉश करने के बाद आप इसको एक साफ़ पानी में वॉश कर लीजिए, यानी कि फिल्टर्ड वाटर में। फिर जो हमने फ्रीज़र में अपने एक पार्ट रखा था उसको ले लीजिए। देखिए ये अपनी साइड छोड़ना ये भी शुरू कर चुका है। और फिर हमें क्या करना है, बस आप एक नाइफ़ ले लीजिए। नाइफ़ को जहाँ पे ये साइड उसने छोड़ा है उसमें हल्के से तरीके से इस तरीके से उसके अंदर डाल लीजिए, और ऐसे डाल के आप उसको घुमाएंगे ना, वो हल्का सा अपने आप ही निकलना शुरू हो जाएगा। और सच बताऊं तो मुझे ये वाला तरीका बहुत ज़्यादा बेस्ट लगा बजाय उसके कि जो हम लोग गैस पे रख के करते हैं, क्योंकि उसमें हाथ काले हो जाते हैं और प्रोसेस काफ़ी बढ़ जाता है। ये वाला आप कहीं पे अपने ड्राइंग रूम में कहीं पे भी बैठ के आसानी से इसको कर सकते हैं। देखिए ना तो इसमें हमारे हाथ गंदे हुए हैं और ना ही ज़्यादा टाइम लगा और ना ही ज़्यादा जोर लगा। कितने सारे फ़ायदे हैं इस वाले प्रोसेस के। तो मेरा फ्रेंकली जो मतलब फेवर जाता है वो सेकंड वाले हैक को जाता है। आप लोग भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसमें कोकोनट शेल जो है आपको पूरा मिल जाता है, आप इसका कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आज के टाइम पे ना मतलब इस तरीके का मौसम हो रहा है कि जो भी फ्रूट्स हम लोग रखते हैं उस पर छोटे छोटे से मच्छर आके बैठ जाते हैं जो हमारे खाने को अनहाइजीन बना देते हैं। तो आपको बस एक छोटा सा स्टेप फॉलो करना है, क्या कि आज के टाइम पे विनेगर यानी कि सिरका तो सभी के घरों में मिलता है। आपको बस उस सिरके को एक कॉटन पे थोड़ा सा ले लेना है। कॉटन पे ले लेने के बाद आपको क्या करना है, जिस भी बास्केट या बर्तन में आप फ्रूट रखते हैं अपना, और जहाँ पे भी मच्छर आते हैं उस एरिए में चारों तरफ इस तरीके से आपको इस सिरके को यानी विनेगर को लगा लेना है। और इसकी स्मेल ना थोड़ी सी अटपटी होती है, तो इसकी अटपटी स्मेल से मच्छर के इस पे बैठने का तो मतलब चांस ही नहीं रहेगा। और ये तरीका भी मैंने एक वीडियो में देखा था, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने सोचा चलो आप लोगों को भी मैं दिखा देती हूँ। और इसको पहले मैंने खुद से फॉलो किया तभी आज मैं आपको दिखा रही हूँ। तो जो जो भी तरीके आज मैंने आपको दिखाए हैं ना, स्पेशली मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए। ये तीनों प्रॉब्लम्स ना मेरे सामने बहुत बार आती थी, तो मैंने सोचा कि इनका सॉल्यूशन जब मुझे मिला तो मैंने सोचा चलो आप लोगों को भी मैं ये प्रॉब्लम दिखा देती हूँ, हो सकता है कि आप भी मेरी तरह इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हों। तो ये सॉल्यूशन मैंने आपको आज दिए हैं, आप भी इनको फॉलो ज़रूर कीजिएगा और अपनी लाइफ को आसान बनाइएगा ताकि आपका जो किचन का काम है वो भी आसानी से हो जाए, कोई प्रॉब्लम आपको ना आए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।